आदर्णिय जैन चोधरी जी और मुझे इस बात की भी प्रसंदता है कि राज्य सभा में सरकार से जिन मुद्दों पर लड़ना पड़ता है मुझे लगता है कि अगला अंदोलन भारती जनता पार्टी का सुभासनी अली जी के खिलाफ होने वाला है कि अपना नाम बदलो सुभासनी के साथ अली कैसे हम इस अमित के साथ साय उद्खो सकता है उसके लिए बात में अगला अंदोलन चले आदनी तिलोकी त्यागी जी और कौनोजिया साहब जो इस कारिकरम का संचालन कर रहे हमारे बहुत सारे माननी विधायक उत्रप्रदेश सरकार के उत्रप्रदेश की विधान सभा के यहां पर बैठे हैं और आप सभी गर्मान विक्तियों का महर्दे से अभिनंदन स्वागत करता हूं आज के कारिकरम में मुख्यमंत्री अर्विन केजरिवाल जी को आना था लेकिन कुरुछेत्र में एक रैली पहले से ही निर्धारित थी जिसकी वज़ा से वो नहीं आये तो उन्होंने अपनी सद्धांजली चौद्री चरण सिंग्जी के कदमों में भेजी है और मैं सर जुका के चौद्री साब को उनकी पुनितिती पे नमन करता हूं मैं चंद लाइनों से अपनी बात सुरू करूंगा यमुना प्रसाद उपाद्द्याई जी उत्तर प्रदेश के मशूर कभी हैं उन्होंने कहा था कि धान से गेहूं से जब गोदाम सारे भर गए तो पूस्ते हो पेड को इन पत्तियों ने क्या दिया इन चिरागों में जरासी जो रोस्नी है हम से है देश को इन लाल नीली बत्तियों ने क्या दिया प्रदान मंत्री जी ने आठ साल पूरा होने पर कहा कि मैंने आठ वर्सों में कोई ऐसा काम नहीं किया जिससे आपको शर्मिंदा होना पड़े कितनी चीजों को याद करें जिससे देश शर्मिंदा हुआ आपने नोडबंबी की प्रदान मंत्री जी कहा काला धन खटम हो जाएगा आतंक वाद खटम हो जाएगा काला धन तो खटम नहीं हुआ आतंक वाद तो खटम नहीं हुआ लेकिन इस देश की सो जिंदगियां लाइन में लग के खड़ी रह के खतम हो गई बताइए शर्मिन्दा होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए बताइए करोना की महामारी में नदी के घात पर हजारों लासे सड़ी हुई मिली चील कवे कुटे नोस्ते रहे बताइए इस देश को शर्मसार होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए बताइए परधान मंत्री जी हम आपसे पूछना चाहते हैं हिंदुस्तान की आजादी के बाद बहुत बार कच्छे तेल का दाम अंतरास्टी है बाजारों में बढ़ा लेकिन सो रुपए से पार पेट्रोल और डीजल पहुँच गया इस पे हमें शर्मिंदा होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए बताइए परधान मंत्री जी एक साल तक इस देश का अन्लदाता सरकों पर बैथा रहा आपने उसको दुस्वन देश के नागरिक की तरह टीट किया आसुगैस के गोले छोडे पानी की बोचारे की आपने उनके सामने कटीले तार विछवाने का काम किया सारह साथ सो किसानों की शहादत ले ली बताईए इस पर देश को शर्मिंदा होना चाहिए कि नहीं होना जाए सर्मिंदा होने के बहुत सारे कारण है चौदी चरन सिंग जी जिस हिंदू मुस्लिम एक ता जिस भाई चारे के लिए अपना पूरा जीवन उन्होंने बिताया जब तक वो जीवित थे कभी भी इस देश में सांपडा एक सोहार्थ को बिगरने नहीं दिया उसके लिए लगातार सतत संगर्स करते रहे जिसका जिक्र भी जैन चौदी जी कर रहे थे बताइए हमें सर्मिंदा होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए कि जब आपकी सरकर देश की संसद में जवाब देती है कि चार साल में 3400 दंगे हिंदुस्तान के अंदर हुए बताइए इन सवालों के हमें सर्मिंदा होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए आज आठ साल के राज में इस देश ने वो सब कुछ देखा जो हमने पहले कभी नहीं देखा था और जब शौदी चरण सिंग्जी की पूर्णी तिथी को हम उनको याद कर रहे हैं और सामपरदाइक सौहार्द को लेके यहाँ जैन चौदी जी ने अपनी चिंता विक्त की तो मैं यह पूछना चाहता हूँ कि इस देश में हमारे सामने सवाल क्या होने चाहिए और क्या है विवेदिता में एकता भारत की विसेस्ता है यह वो मुल्क है जहां संकट मोचन के मंदर में बिसमिल्ला खान की सहना ही गूंसती है यह वो मुल्क है जहां मलक मुहम्मद जैसी पदमाबत लिखते हैं यह वो मुल्क है जहां रस खान को परतर हम भगवान किस्न के बारे में जानते हैं ये वो मुलक है जहाँ मुहम्म्मद रफी गाना गाते हैं सुक के सब साथी दुख में न कोई मिरे राम तिरा नाम एक साचा दूजा न कोई ये वो हिंदोस्तान है और इस हिंदोस्तान के सबभाव को बिगारने की कोशिस दिन रात हिंदू मुसल्मान की चर्चा टीवी चैनलों पे भाई को भाई से लडाने की कोशिस एक दूसरे को बाटने की कोशिस बाटो और राजकरों की नीती पर हिंदुस्तान चलेगा अगर बाटो और राजकरों की नीती पर हिंदुस्तान चलेगा तो हम तरक्की और विकास के रास्ते पर तो नहीं जा सकते अंग्रेजों की नीती जरूर इस देश में लागू हो रही है आप बताईए बच्पन में हमारे माबाप कहते थे हनमान चलीसा पढ़ना है तो हनमान गली जाओ बाजपाई कह रहे हनमान चलीसा पढ़ना है तो मस्जिद में जाओ कुछ तुम मिनार में जाके हनमान चलीसा पढ़ो जाओ चले जाओ ताजमाल में हनमान चलीसा पढ़ो कितने सवालों पर आपको लड़ाये जाएगा कल को कोई उठके खड़ा होगा वो कह देगा कि साथ सुप्रीम कोट के नीचे हमें जरात में सपना आया कि इसमें तीन मंदीरे सुप्रीम कोट खोद दो कल को कोई कहगा संसद भावन के नीचे हमें सपना आया यहां पे तीन मंदीरे संसद भावन खोद दो यह हमारी आस्ता कभी से है क्या इस से देश आगे बढ़ेगा क्या इस सवाल उसे देश आगे बढ़ेगा पैतालिस वर्सों में बेरोजगारी कास्तर उच्छतम अस्तर पे पहुँच गया है मोदी जी के राज में एक सो तीनवे नंबर पर हम भुखमरी में आगे बंगला देश से भी पीछे चले गए पत्रकारों ने हमसे का कि बंगला देश से भी हम भुखमरी पे पीछे चले गए हमने का मोदी जी का मास्टर स्टोक है ऐसा बना दो इस देश को कि बंगला देशी घुस पैठी है यहां पाने ना पाएं हम भंगला देश से भी पीछे चले जाएं यह करने जा रहे हैं यह हो रहा है इस देश के अंदर तो इसलिए हमको इन सारे सवालों पर और चौधरी साथ की बात अगर मैं करता हूं तो मैं दावे के साथ कह सकता हूं हिंदुस्तान की राजनीती में इमांदा सारी नैतिक्ता और सच्चाई के कोई एक बड़े मानक के नेता अगर कोई हिंदुस्तान में थे तो उसका नाम था चौधी चरण सिंग्जी और ये बात मैं क्यूं कह रहा हूं एक उदारर के साथ ये बात मैं कहना चाहता हूं हमारे जिले में विधान सबा का चुना हो रहाता केसी त्यागी साहब और साथ आपको घटना याद होगी सुल्तान पुर में चौधी साहब आए उनको रैली करने जाना था एक विधान सबा छेत्र में अपने अमबेस्डर कार पे वहां के जिलाद देक्ष को बिठाया और बोले कि ये प्रत्यासी कैसा है जिलाद देक्ष ने कहा जी ऐसे आदमी को कंडिडेट बना दिया जो दिन राज सराप पी के दूबा रहता है कि कहने लगे अच्छा बोले हाँ विधायत तो बन गया था अपनी पार्टी से लेकिन काम नहीं किया जनता का दस अजार आदमी सामने खड़े चौदी साहब मंच पर आए भासन शुरू किया बोले बाई गलती से इस आदमी को टिकर दे दिया पता चला य राजनीती के अंदर ये नैतिक साहस अगर हिंदुस्तान की राजनीती में किसी को था तो वो साहस था चौदी चर्ण सिंग्जी को और बात हो रही है सामाजी कन्याई की जाती है जन्गरना की आप मुझे बताईए जैसे बिल्कुल ठीक कहा मनोज्जा जी ने अगर हमें ये जानने का हक है कि कहा सिवलिंग था कहा नहीं था अगर हमें ये जानने का हक है कि कुतुब मिनार में नीचे मंदिर था कि नहीं थ तेजों महल था कि ताज महल था अगर ये सारी बाते जानने का हक है तो हिंदुस्तान में पैदा हुए हर इंसान को ये जानने का हक क्यों नहीं है कि वो किस जाती का है जिसके आधार पर उसको आरक्षण में मिलता है लेकिन उसकी संख्या नहीं पता चलनी चाहिए और ठीक का सुभासनी अलीजी ने जब मंडल आया था तो भाजपाई का मंडल लेके निकल गए थे पूरे देश में और इन्होंने सरकार गिरा दी थी सरकार उस वक्त की स्वर्गे विस्वनात प्रताप सिंग्जी की सरकार को उन्होंने गिरा दिया था समर्थन वापस ले लि बैठती है एक सत्ता पांच हजार साल पुरानी है नहीं हिंदुस्तान में दो सत्ता है एक सत्ता दिली में बैठती है एक सत्ता नाखपुर में बैठती है और नाखपुर की सत्ता 94 साल पुरानी सत्ता है कितने साल पुरानी 94 साल पुरानी और मैं अभी आपको बोल रहा हू याद करके गूगल करके जितने तरीके से हो खोज कर देख लेना 94 साल तक उस सत्ता पर आज तक कोई पिछडा या दलित नहीं बैठा उस सत्ता का प्रमुख कोई आज तक पिछडा या दलित नहीं तो विरोध कहां से हो रहा है दो सत्ता से हो रहा है एक दिल्ली की सत्ता एक नाकपूर की सत्ता और इस बात को हमें समझना पड़ेगा डॉक्टर लोहिया कहते थे एक आदमी जीरो पॉइंट पे खड़ा है एक आदमी बीस किलो मीटर आगे खड़ा है दोनों के बीच में प्रतियोगिता नहीं कराई जा सकती समाज के वंचित, सोसित, पिछडे, दलित लोगों को विसेस आउसर देना पड़ेगा उनको मुख्यधरा में आगे लाकर देना, खड़ा करना पड़ेगा तब उनके बीच में प्रतियोगिता हो सकती है और इसलिए एक बहुत अच्छी पहला आपने किये जातिये जन्गर्ना की और समानता की, समानता के आयोग की तो कम से कम सबसे ज़्यादा जरूरत अगर 75 साल में किसी आयोग की जरूरत इस समें महसूस हो रही है लोगों को, तो समानता के आयोग की जरूरत हो रही है बराबरी का हैसास तो हो, लगे तो इनसान को कि हाँ, उनको इनसान की तरह ट्रीट किया जा रहा है कहीं किसी की लिंचिंग हो जा रही है कहीं किसी को मारा जा रहा है बताईए आप ऐसे ऐसे दृष्ष आते हैं आँख से आसू आ जाता है मद्द प्रदेश के अंदर जैन समाज के मांसिक रूप से एक कमजोर व्यक्ति को पीट पीट के इसलिए मार दिया गया कि वो आदमी अपना नाम नहीं बता सका और मारने वाला यह समझ रहा था कि यह मुसल्मान ने जब उसकी मौत हो गई तो पता चला कि यह तो जैन है और इसके परिवार के लोग बीजेपी के समर थक है यह औरा हिंदुस्तान के अंदर क्या ऐसा हिंदुस्तान हम बनाना चाहते है क्या ऐसा भारत माता की जै अगर हम लगाते है तो भारत माता के तो 130 करोर संतान है जिसमें हिंदु भी है, मुसल्मान भी है, सिक्ख भी है, इसाई है भार भार सवाल पूछते हैं लोग आपकी छमता और योग गिता पर सवाल उठाते है बिलकुल ठीक का आप अब परताल होनी चाहिए जुडिसरी की क्या हालत है उल्मे distintos देसमें दलीत और पिछले लोगों को लिए मिलता है इस पर बहत होनी चाहिए इस देसमें चर्चा होनी चाहिए चर्चा होनी चाहिए कि प्राइवेट फैक्रियों में कितने लोगों को नोकरिया मिली और किन किन समाज के लोगों को नोकरिया मोहाँ पे मिली इस बात की चर्चा होनी चाहिए और इसलिए भी होनी चाहिए क्योंकि मौजूदा जो सरकार है जिसके प्रदान मंत्री आदरनी नरेंदर मोदी जी कह रहे है आठ साल में हमने ऐसा कोई काम नहीं किया जिससे आपको शर्मिंदा होना पड़े आपने रेल बेज दिया आपने सेल बेज दिया आपने कोल बेज दिया आपने लाइसी बेज दी आपने बैंक बेज दिया आपने बीबी सील बेज दिया आप पूरा हिंदुस्तान बेचने की तैयारी कर रहे है किन किन बातों पे सर्मिंदा हो बताईए किन किन बातों पर सर्मिंदा हो लाल किला तक तो बेच दिया आपने और कहते हैं ताज महल तोड़ डालो इसलिए कि इसको मुगलों ने बनाया क्या क्या तोड़ोगे क्या क्या तोड़ोगे आप अंग्रेजों ने संसत बहुन बनाई उसको तोड़ डालो लाल किला बनाया उसको सब कुछ तोड़ डालो आप तो इसलिए मैं सिर्फ एक बार यही कहना चाहता हूँ कि आज ऐसे नेता की याद में हम लोग एक अठा हुए हैं ऐसे दो महतुपूर्ण विसे को लेके एक अठा हुए हैं जिसको पूरे देश में पहुचाने की आवशकता है और इसमें जो भी भूमिका मेरी हो सकती है आदने जैन चौधरी जी आपर मौजूद हैं और जो भी हमारे वरिष्ट यहाँ पर साथी मौजूद हैं उनके साथ मिलकर इस मुहिम को आगे तक पहुचाने का काम करेंगे क्योंकि हम लोग लोहियावादी हैं और ये मानते हैं कि अगर सड़क खामोस हो गई तो संसत बेलगाम हो जाएगी बहुत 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 धन्यवाद